हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Hamari Bagiya. दोस्तों, आज मैं आ गया हूं रामपुर के एक गांव में जो मानपुर ओझा है और यहां पर एक घर में आया हूं। बहुत ही खूबसूरत घर तो है ही है, साथ में जो इनके घर के फ्रंट एरिया है तो वहाँ भी काफ़ी खूबसूरत Bagvaani इनके है और इसके साथ साथ छत के ऊपर भी जो बेड है काफ़ी अच्छा उन्होंने बनाया है। तो चलिए उनके घर के आंगन को और उनके छत के इस बगिया को देखते हैं और उनसे बातचीत करते हैं जिनका ये बगीचा है। दोस्तों, आज हम जिनके घर में आए हुए हैं तो मैम हमारे सामने ही खड़ी हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका Hamari Bagiya यूट्यूब चैनल में।
आपका भी स्वागत है हमारे घर पे।
बहुत सुंदर लग रहा है कि आपने अपने घर को डेकोरेट कर रखा है और ख़ासतौर से जो फूल है और कुछ जो है सजावटी पौधे हैं। तो कब से कर रही है ये जो gardening है?
ये लगभग दो साल से कर रही हूँ मैं।
इस मकान को बने हुए कितना टाइम हो गया है?
ये तो लगभग पंद्रह सोलह साल हो गया ये।
अच्छा, लेकिन gardening अभी हाल ही में, मतलब पिछले दो साल में लॉकडाउन के समय से स्टार्ट किया लगभग।
हाँ, हाल ही में। हाँ। हाँ हाँ, लॉकडाउन के समय से ही कर रही हूँ।
ठीक, तो इससे पहले कभी करती थी?
ये इससे पहले मैं करती थी, लेकिन हल्का फुल्का इतना जगह नहीं था हमारे घर पे, तो बस जितना मिलता था उतने में ही करती थी मैं। जब मायके में थी तभी करती थी।
ठीक, तो आपके Bagvaani को तो हम देखेंगे ही, थोड़ा सा उससे पहले आपका परिचय जानना चाहेंगे, आपका नाम और कहाँ रहती है?
मेरा नाम कल्पना राय है और मैं रामपुर डिस्ट्रिक्ट में रहती हूँ। और
रामपुर के कौन से गांव में?
ये मानपुर रोजा अशोकनगर बंगाली कॉलोनी।
ठीक ठीक, बहुत सुंदर। तो चलिए अब आपके garden को देखते हुए आपसे थोड़ी बातचीत करते हैं। अच्छा कल्पना, आपने जैसे कहा दो साल पहले से आपने gardening की शुरुआत की थी, तो आइडिया कहाँ से आया था? क्या कहीं देखा था?
हाँ, ये मैंने जब आपकी वीडियो देखा था तभी मैंने कहा था कि फूल फूल का पौधा लगाएंगे हम, हम भी gardening करेंगे।
अच्छा, मतलब इसके Hamari Bagiya वीडियोस को आपने देखा शुरुआत में?
हाँ हाँ, Hamari Bagiya वीडियो को देखा था मैंने।
ठीक ठीक, बहुत ही सुंदर। और मुझे भी बहुत अच्छा लगता है कि कहीं कहीं पर जाकर के मुझे ऐसे लोग मिलते हैं कि जो ऑलरेडी मेरे चैनल को देख चुके हैं। बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो शुरुआत में क्या प्लास्टिक के गमलों से स्टार्ट किया था आपने?
हाँ, प्लास्टिक के गमलों से ही स्टार्ट किया था। वो मेरे हस्बैंड लेके आए थे प्लास्टिक के गमले, फिर वहीं से चालू किया हम लोगों ने।
और इस समय जो ये गेंदे के फूल वगैरह हो रहे हैं, क्या ये नर्सरी के पौधे हैं या घर में ही तैयार किया?
हाँ, ये नर्सरी के ही पौधे हैं और कुछ घर के भी पौधे हैं।
बीजों से तैयार करती हैं पौधे को।
हाँ, बीजों से ही।
कभी इसकी कटिंग लेकर के आपने लगाया है?
हाँ, कटिंग ही लगाए थे।
जैसे ये जो फूल है इसकी कटिंग को अगर अभी भी ले ले तो इससे फिर नए पौधे बन जाएंगे।
हाँ।
और जो मिट्टी है इन गमलों में आपने डाला है तो क्या-क्या मिलाया मिट्टी में?
इसमें रेत और मिट्टी और गोबर खाद।
तीनों का मिक्सचर है।
हाँ, मिक्सर करके फिर लगाया।
और प्लास्टिक के जो ये बड़े-बड़े टब दिखाई दे रहे हैं तो लगभग कितने छेद किए होंगे नीचे से आपने?
ये चार पांच छेद किया है और फिर उसमें थोड़ा मोटा मोटा पत्थर लगा लगा दिया, फिर उसमें मिट्टी डाले।
अच्छा, पहले रेत जो है मोटे-मोटे जो पत्थर है उससे जो होल्स है उसको कवर कर लिया।
हाँ हाँ, उसको कवर कर लिया।
तो एक बार जैसे आपने कवर कर लिया तो उसके ऊपर थोड़ा सा रेता वगैरह भी डालना चाहिए मिट्टी डालने से पहले। अगर थोड़ा एक लेयर रेता लगा देंगे तो पानी और छन करके अच्छे से नीचे आएगा। बहुत ही अच्छा लग रहा है जो इतने सारे गेंदा आपने लगाए हैं। यहाँ पर कुछ सजावटी पौधे भी हैं, तो ये सब भी क्या बहुत पुराने हैं या अभी लगाया हाल में?
नहीं, दो ही खरीद के लाए थे और बाकी मैंने टहनी, वो जहाँ से टहनी निकलते हैं उसी से लगा दिया मैंने सारा कुछ।
कटिंग डायरेक्ट मिट्टी में ही लगाते हैं?
हाँ, मिट्टी में ही लगा दिया था मैंने।
अच्छा, बहुत अच्छे से हो रहे हैं। अच्छा, जो पूजा के लिए फूल वगैरह है क्या उनको आप यहाँ से तोड़ते हैं?
हाँ, तोड़ते हैं यहाँ से।
मतलब सामने के इन्हीं गमलों में से ही तोड़ते हैं?
हाँ, इन्हीं गमलों में से तोड़ते हैं, लेकिन जो पीछे रहता है या जो टहनी गिर वो कट जाता है उसी लेते हैं उसी को।
अच्छा, मतलब कहीं टूट फूट गया तो इस टाइप के फूल को ज़्यादा यूज़ करते हैं।
हाँ। हाँ।
फिर भी मैं कहूँगा कि अलग से आप फूल लगाए छत पर कहीं जहाँ से आप पूजा के लिए यूज़ कर सके, क्योंकि घर के फ्रंट में काफ़ी अच्छा लगता है जब फूलों से भरा हुआ होता है। साल्विया के भी पौधे हैं काफ़ी सारे आपके यहाँ पर, तो अभी हाल ही में लिए हैं इनको?
हाँ, लगभग एक महीना डेढ़ महीना हो गया इसको।
और खिल भी रहे हैं तभी से ही?
हाँ, तभी से खिल रहे हैं।
अब तो काफ़ी झड़ भी गए हैं ये फूल।
हाँ हाँ, अभी झड़ रहे हैं, लेकिन पहले काफ़ी अच्छा था।
तो इससे पहले भी आपने लगाया साल्विया को पिछले साल?
नहीं, ये पहली बार लगाया साल्विया।
पहली बार लगाया है, तो इसके बीजों को भी आप रखेंगे तो उससे भी पौधे तैयार हो जाते हैं। अच्छा मैम, आपने कहा कि शुरुआत में जो इसकी मिट्टी बनाई थी, गोबर की खाद, मिट्टी और रेता, ये तीनों मिलाया था, तो बाद में जब पौधे इसमें चलने लगते हैं तो उसके बाद भी कोई देना होता है इसमें कोई खाद वगैरह?
वो जो खाद आता है।
मार्केट से लाते हैं?
हाँ, मार्केट से लाते हैं।
जो एन पी के, डी ए पी वगैरह, इसका इसका थोड़ा बहुत यूज़ करते हैं।
हाँ, डीएपी। हाँ, डीएपी वो यूज़ करते हैं।
और किचन वेस्ट का कभी यूज़ किया है इसमें?
किचन वेस्ट का कभी यूज़ नहीं किया है। जैसे गमला भरने से पहले कोई किचन वेस्ट सामान उसमें डाल के फिर मिट्टी डाल देते हैं।
अच्छा, जो सब्जियों के छिलके वगैरह है नीचे की तरफ पहले डाल दिया
हाँ पहले हाँ पहले हाँ पहले नीचे डाल देते हैं।
और फिर मिट्टी से आप उसको कवर कर देते हैं।
हाँ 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 फिर मिट्टी से कवर करते हैं।
बाकी उसका लिक्विड Fertilizer वगैरह कभी नहीं बनाया आपने?
नहीं कभी नहीं बनाया।
और सरसों की खली का यूज़ वगैरह वो भी नहीं किया।
नहीं वो भी नहीं किया।
लेकिन जैसे इस समय ये बरबीना के पौधे दिखाई दे रहे हैं, बहुत सारे सीजनल पौधे हैं। अगर एक मुट्ठी सरसों की खली को लेंगे आप और उसको भिगो करके रखेंगे तीन चार दिन तक और एक बाल्टी पानी के साथ मिक्स करके तब उस पानी को अगर पौधे में आप देंगे तो पौधे में कंटिन्यूस फूल आते रहेंगे। तो इसको भी थोड़ा सा उपाय आप कीजिएगा।
हाँ अगली बार से करेंगे।
ये जो सीढ़ी दिखाई दे रही है लोहे के घर के सामने से, तो पक्का सीढ़ी क्या आपने नहीं बनवाया या यही वाला ही है?
नहीं पक्का सीढ़ी है वो अंदर से है और ये बाहर का है।
अच्छा, बाहर से कि लोग जो भी ऊपर जाना चाहे।
हाँ। हाँ वो घर के अंदर जाना नहीं पड़ेगा।
ठीक ठीक, मतलब ऊपर भी आपने गार्डनिंग एरिया को बना रखा है।
हाँ ऊपर भी है।
नीचे भी देखिए दीवार के साइड साइड में काफ़ी है। ये स्ट्रॉबेरी लगाया है आपने,
हाँ।
कितने पहले लगाया था?
ये एक साल हो गया।
मतलब पिछले साल का पौधा है उसी में अब दोबारा हो रहे हैं,
हाँ पिछले हाँ पिछले साल स्ट्रॉबेरी भी आया था इसमें बहुत सारे।
बड़े वैरायटी के हैं।
हाँ बड़े बड़े ही हैं।
बहुत ही बढ़िया। और मिट्टी तो सब में आपने एक ही जैसा ही बनाया या कुछ अलग भी है?
नहीं जैसे पहले जो किया था उसमें खाद वगैरह नहीं डाला था। जब बाद में आपका वीडियो देखा तो फिर बाद में खाद डाला उसमें खाद और मिट्टी और रेत बाद में मिलाया उसमें।
बाद में मिलाया।
हाँ।
और हर साल एक बार जो है मिट्टी को आप निकाल करके गमले से थोड़ा सा धूप दिखा करके दोबारा उसको लगाएंगे तो काफ़ी अच्छा होगा। कई लोग क्या होता है कि मिट्टी से पौधे को निकाला और दोबारा पौधे को उसी में ही लगा देते हैं, तो इससे पौधे उतने अच्छे नहीं होते। मिट्टी को निकाल करके अगर एक दो दिन धूप आपने दिखाया उसके बाद उस मिट्टी में कुछ लगाया तो ज़्यादा अच्छा है। ये भी सजावटी पौधा लग रहा है,
हाँ सजावटी है ये।
अम्ब्रेला ट्री इसको कहते हैं। काफ़ी सुंदर लगते हैं, पीला और हरा दोनों तरह के पत्तों का मिक्सचर होता है इसमें। देखिए पूरा जो घर है सामने से इस तरीके का है, यहीं से अंदर की ओर एंट्री होती है। तो ऊपर भी कुछ अगर हैंगिंग आप लगा देंगे यहाँ पर तो काफ़ी सुंदर लगने लगेगा।
हाँ लगाएंगे वहाँ पे भी।
अब सीधा जो है हम छत पर आ गए हैं। छत थोड़ा सा खाली लग रहा है इस समय, फूलों के पौधे हैं तो इतना खाली खाली क्यों है इस समय?
ये गेंदे के फूल हो गए थे वो ख़त्म हो गए वो ख़राब हो गए तो फिर उसको निकाल दिया।
अच्छा, ये तुलसी भी दोनों तरफ आपने लगा रखा है, तो पत्ते कुछ सूख रहे हैं इस समय।
हाँ ये हाँ वो ठंड की वजह से सूख रहे हैं।
अच्छा, इन दिनों सर्दियों में बर्फ़ बहुत पड़ रही होगी।
और ये जो बेड बनाया आपने छत पर, ये कितने पहले बनाया?
ये जब वो ऊपर में ऊपर घर बनाया था तभी बनाया।
अच्छा, ऊपर मतलब बाद में बनाया अभी हाल ही में, दो साल पहले।
हाँ, ये दो साल पहले।
तो इसमें कुछ होल्स वगैरह आपने किया है बेड में या नहीं?
नहीं नहीं, तब नहीं किया था, लेकिन अब करेंगे इसमें को होल।
अब इसमें होल करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपने जैसे सीधा ये बेड बनाया तो पानी जो भी इसमें आता है तो वो निकलने की जगह इसको नहीं होती। नॉर्मल तो हम पानी का ध्यान रख सकते हैं, लेकिन जैसे बारिश का सीज़न वगैरह होता है तो ऐसे में अपने आप बरसता रहता है, तो उसमें फिर ओवर वाटरिंग हो जाती है इसमें, तो प्लांट मरने का इसमें चांस रहता है। अलग से भी ड्रिल से हो सकता है, तो इसको कर दीजिएगा। यहाँ कुछ फलों के पौधे मुझे दिखाई दे रहा है, क्या अमरूद है?
हाँ हाँ, अमरूद है।
तो ये कितने पहले लगाया था आपने?
ये तभी के ही हैं, दो साल पहले के।
दो साल पहले। तो अमरूद आए थे इसमें?
हाँ। हाँ, अमरूद आए थे।
ये आम का भी किनारे ही है।
हाँ हाँ, इसमें आम भी आए थे।
तो ये सब ग्राफ्टिंग वाले ही पौधे हैं।
हाँ।
इधर ये क्या है?
ये नींबू है।
अच्छा, नींबू का भी सब
हाँ, नींबू भी आए थे, बहुत सारे नींबू आए थे।
ठीक। थोड़ा सा गैपिंग कम हो गया, बहुत पास पास जो फलों के पौधे हैं सभी, तो थोड़ा सा ज़्यादा पास पास हो गया। अभी भी छोटे हैं, थोड़ा सा दूर दूर आप इनको कर देंगे तो पौधे बाद के लिए काफ़ी अच्छे हो जाएंगे। तो बेड में जो मिट्टी है इसमें आपने कुछ मिलाया था?
नहीं, तब नहीं मिलाया था इसमें।
मतलब केवल मिट्टी ही है इसमें अभी, इसीलिए थोड़ा सा मुझे रौनक कम लग रही है, नहीं तो जो पौधे हैं काफ़ी जल्दी बढ़ते हैं बेड में, क्योंकि काफ़ी स्पेस मिल जाता है।
हाँ, केवल मिट्टी ही डाला था इसमें।
तो इसको जो है अब जनवरी फरवरी में जो है आप निकाल सकते हैं। फरवरी में आप एक बार निकाल करके गोबर की खाद और रेता या जो राइस हस्क होता है या लकड़ी का बुरादा आप मिला सकते हैं, मिट्टी काफ़ी हल्की फुल्की हो जाएगी उससे।
अच्छा।
तो अगर इस तरीके से मिला करके बेड को भरेंगे तो आप ये देखिएगा कि आपके जो पेड़ पौधे बहुत जल्दी बढ़ने लगेंगे। फिर उसके बाद आप फिर कुछ भी लगाएं बहुत ही अच्छे से होगा। अच्छा मैम, यहाँ इतने सारे छोटे छोटे प्लास्टिक के टब भी दिखाई दे रहे हैं, तो ये क्या नर्सरी से ही आए हुए हैं सब?
हाँ, ये नर्सरी से ही लाए थे। जी।
मतलब पौधे जो लगे हुए थे उसी में आए थे?
हाँ, उसी में आए थे और वैसे भी अलग से खरीद के लाए थे वो बीज लगाने के लिए उसमें।
अच्छा, बीजों से भी कुछ तैयार करती हैं पौधों को।
हाँ।
मैम आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने अपना इतना सुंदर सा गार्डन दिखाया और हमको इससे कुछ नए आइडियाज़ भी मिले। तो इस चैनल पर आने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
आपका भी धन्यवाद, हमारे घर पे आए और हमारे गार्डनिंग को देखते हुए आपने शूट किए। आपका भी धन्यवाद।